हलो एवरीवन, वेलकम बेक टू नॉलेज फोर फ्यूचर स्टडी चैनल, मैं हूँ जुगल सर्मा और मैं आपसे इस वीडियो में रन ओफ हैड्रोलोजी का ये टॉपिक है, इसको डिसकस करूँगा एक वीडियो में इस पर पहले ही बना चुका हूँ, जिसमें मैं टाइपस ओफ फिलो, यानि की सर्फेस फिलो, बेस फिलो, ग्राउंड वाटर फिलो जिसे बोला जाता है और जो रन ओफ होता है, उसकी डेफिनेशन डिसकस कर चुका हूँ, अम में डिसकस करूँगा run of characteristics of streams यानि कि जो stream होती है वो कितने type की होती है आपके सामने लिखा हुआ है तीन type की stream mainly होती है perennial stream, intermittent stream और ephemeral stream ठीक है तो सबसे पहले हम discuss करेंगे perennial stream जो perennial stream होती है it always carries some flow always carries some flow यानि कि इसमें 12 months यानि कि साल के 12 महीने इसमें कुछ ना किछ flow होता रहता है और ये जो flow होता है ये किस करण से होता है क्यूंकि इसमें throughout the year हमको जो groundwater flow है वो मिलता रहता है throughout the year groundwater flow इसमें मिलता रहता है और इसका जो flow होता है वो हमेशा above bed होता है above bed of stream यानि कि जो stream का bed होता है उससे हमेशा कुछ ना कुछ ऊपर होता है फिलो ड्राइ सीजन की बात हो रही है बिंटर सीजन में और बारिस के टाइम पे प्रिसिप्टेशन सीजन में तो पानी रहता ही है नदियां उफान पर रहती है ठीक है तो जो पैरनेनियल इस्ट्रीम होती है उसमें ड्राइ सीजन म भी पानी होता है इसका जो डाइग्राम है वो ऐसे आप बना सकते हो कि एक तरफ है discharge क्यूँ एक तरफ है time और जो time के 12 महीने होते हैं उनमें कुछ time ऐसा और जो बरसात का time है उनमें पीक में चला जाता है यानि कि पानी बहुत ज्यादा होता है तो बरसात के time में पीक में चला जाता है यह December का महीना है यह January का महीना है ऐसे आप इसको सो कर सकते हो जो पैरनेनियल स्ट्रीम होती है उसका डिपेंडेवल फिलो होता है सो परसेंट सो परसेंट डिपेंडेवल फिलो इसमें होता है ठीक है यह भी आपको याद रखना है सो परसेंट डिपेंडेवल फिलो होता है पैरनेनियल स्ट्रीम का अब हम इसके बाद डिस्कस करेंगे intermittent stream ठीक है intermittent stream यह जो intermittent stream होती है उनमें जो groundwater होता है उसका limited contribution होता है जो perennial stream था उनमें groundwater का contribution था throughout the year इनमें groundwater का कम roll होता है ठीक है कम roll पिले करता है limited contribution होता है जो dry season होता है उसमें groundwater नहीं होता है और जो bad season होता है उसमें groundwater presence होता है इसलिए सर्दियों के time में इनमें कुछ पानी होता है लेकिन जो dry season होता है उसमें यह सूख जाते है dry season में intermittent stream सूख जाते है ठीक है और जो intermittent stream होता है इसका जो dependable flow होता है dependable flow वो zero होता है ठीक है 100% dependable flow zero होता है इसका ठीक है जो dry season में क्या हो जाते हैं ये सूख जाते हैं और bad season में इनमें कुछ पानी रहता है सर्दियों के टाइम में कुछ पानी रहता है अब हम last discuss करेंगे ephemeral stream ठीक है ये जो stream होती है उसमें base flow contribution नहीं होता है base flow contribution नहीं होता है यानि कि ground water flow से पानी इसमें नहीं मिलता है इसमें कुछ-कुछ time पर peak होती है यानि कि जो बरसात का time होता है उसमें ज्यादा पानी होता है उसके अलाबा पूरे साल ये जो river होती है ये सूखी रहती है जो सूख के area होते है arid zones arid zones में ये type की stream पाई जाती है ephemeral stream ये arid zones में पाई जाती है सूखा ग्रस तिलाकों में ठीक है फिलोग करेक्टरिस्टिक्स of stream depend upon किस-किस पर depend करती है ये सबसे पहले करती है rainfall करेक्टरिस्टिक्स पर और rainfall करेक्टरिस्टिक्स पर और rainfall करेक्टरिस्टिक्स में magnitude पर magnitude intensity पर कितनी तेज बरसात आ रही है ठीक है और कितना बॉलियूम है बरसात का इसके बाद distribution distribution एकोर्डिंग तू टाइम एंड इस्पेस इसके बाद इस बैरियेबिलिटी बैरियेबिलिटी पर भी डिपेंड करती है बैरियेबिलिटी ठीक है तो ये rainfall करेक्टरिस्टिक्स है magnitude और intensity distribution अकोर्डिंग तू टाइम इस्पेस और बैरियेबिलिटी है second catchment characteristics जो catchment characteristics है उसमें soil कैसी है catchment की उसमें ज्यादा पोर होंगे तो runoff कम होगा पोर का मतलब गड़े ज्यादा होंगे नीचे पानी ज्यादा जाएगा इंटर फिलो ज्यादा होगा तो runoff कम होगा soil कैसी है वहांकी वहां पर बैजीटेशन होगा तो भी जो पानी है runoff हो रोक जाएगा बैजीटेशन की बज़े से ठीक है इसके बाद slope कैसी है वहांकी यदि उबडखावड होगा तो runoff कम spirits होगा और कम volume होगा slope geology and shape catchment area का shape कैसा है इसके बाद drainage density कैसी है यानि की जो drainage area क्या है उसमें objection presence है या नहीं इन चीजों पर डिपेंड करती है flow characteristics तीसरी है climatic factors climatic factors पर भी depend करती है stream की flow यानि की जो catchment area है उसमें climate कैसा रहता है वहां पर परसाथ होती है नहीं है arid zone है या फिर वहां पर ज़्यादा गर्मी बढ़ती हो तो evapotranspiration ज़्यादा होता हो यानि की पेड़ पदों से पानी ज़्यादा उड़ता हो तो climatic factors पर भी flow characteristics depend करती है तो तीन type पर depend करती है rainfall characteristics catchment characteristics or climatic factors rainfall में magnitude and intensity distribution according to time and space variability catchment में soil कैसी हो vegetation है slope बगेरा पे और drainage density पर depend करती है ठीक है तीन type की stream हमने पड़ी थी perannual, intermittent और ephemeral ठीक है perannual में throughout the year groundwater का support होता है intermittent में bad time में यानि की सर्दियों के time में groundwater मिलता है लेकिन dry season में सूख जाता है ephemeral में बिलकुल ही dry season में सूखा होता है और यह arid zone में पाये जाती है ephemeral जो stream होती है उनमें groundwater का कोई roll नहीं होता है groundwater नहीं होता है इसके अलावा जो perannual stream होती है उसमें 100% dependable flow एक होता है यानि की presence में होता है और intermittent stream में जो 100% dependable flow होता है वो zero होता है यह दोनों term आपको याद रखनी ही थी ठीक है अगर आपको वीडियो helpful लगी हो तो channel को please subscribe जरूर कर दें red button को जरूर दबाएं like करें, share करें और comment जरूर करके बताएं वीडियो कैसी लगी यदि आप कोई specific topic पढ़ना चाहते हो तो आप उसको भी comment करके बता सकते हो तो